हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूलें हैदराबाद रुन्नाओं में गैंगरे पर हत्याओं की वारदातों के बाद बेटियों सुरक्षाओ और महिला अपराधों को लेकर बुलंद शहर पुलिस गंभीर दिखाई दे रही है बुलंद शहर एससपी ने जहां पुलिस को रात में गश्ट बढ़ाने के निर्देश दिये थे तो वहीं रविवार देर रात में एससपी ने खुद सड़कों पर निकल कर हालातों का जायजा लिया इस दोरान अधिकांश स्थानों पर पुलिस बल और महिला कॉंस्टेबल तैनाथ पाए गए बुलंद शहर एससपी संतोष कुमार सिंग ने बस दीपो और चौराहे पर भी यातरी और महिलाओं से बात चीत कर समझा कि वो लोग रात में कहां जा रही है और कोई अराजक तत्व तो वहां से नहीं गुजरा है तस्वीरे दिल्ली कानपूर नैशनल हाईवे की है जहां सुरक्षा का जायजा लेने के लिए रात कु सड़कों पर खुद बुलंद शहर के एससपी संतोष कुमार सिंग निकले जहां उन्होंने एनच 91 पर पूर्व की भाती पुलिस कर्मियों की मुस्तैदी का निर्ख्षन किया इस दोरान SSP ने बाकाइदा पुलिस कर्मियों और रहागीरों से मुलाकात कर उनकी समस्याओं को जाना और पुलिस कर्मियों को मौके पर ही आवश्यक निर्देश भी दिये महिलाओं के साथ रिप्ताद की घटनाएं भी हो गई है इस लिहाज से हमने इस पूरे NS91 को जो हमारे च्छेत में पढ़ता है अलग-अलग खंड़ों में थानावार भी जाहिए प्यार भी इसको यहां पर लगा रखा है यह चेक करने के लिए कि प्यार भी मुस्तायद है या कम उर्e क्या करना अगर कहिए क कोई लावारी्ड में कोई गाडी खड़ी है करंद यह कहीं कोई महिला किसी पुरूस के साथ अंधेरिश में रात में उसको मदद की जरूरत है तो इन्हें से स्नस्टायज करना और और जो अराजक तत्तो हैं उनकी निग्रानी करना और सुरक्षा भाव लोगों में पायदा हो इसलिए पुलिस की मोवेल्टी को सुनिश्चित कराने को देश्च को ले करके हम लोगों ने चलाया है और ये लगभग प्रद्धिन का एक हम लोगों का रूटीन का तारी रहा है ताकि एक सुरक्षा भाव लोगों के मन में बना रहे है पुलिस मुष्टाइबर है और कोई आपराधिक वारदात ना बने पाए है और थोड़ा सा इनको बैग्यानिक तरीके से भी जो है चेकिंग किस तरह से की जाए किनकी की जाए और किनको मदद की जरूरत है उनके प् पुलिस को मोटिवेट करने का प्रयास कर रहा है और किल अच पहल को कोई महिला अकेली है जैसे कहीं उसको कोई वहां ना मिले या कोई से समस्या हो तो उसकी समस्या सुनेगे और उसकी समस्या का निदान करेंगे इसलिए रात में निकले हैं अब यहाँ आप रात को लेट नाइट यहाँ चेकिंग कर रहे हैं क्या कोई महिला ऐसी मिली जो अकेली खुरी है अभी तब कोई ऐसी महिला नहीं मिली आगे मिलती है तो उसकी नमशा करने दानों को गौर तलब है की बुलंच शेयर एनर्च क्यानवे पर तीन वर्ष पूर्व हाईवे लूट क्यांग रेट की बड़ी वारदात को चुकी है एडिजर इनचीफ इकबाल सेफी के साथ हामिस सेफी टाइम 24 नियूज टाइम 24 नियूज जस्पास सच दिखाने का